चलिए लिस्ट के साथ का जो किस्सा है उसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं और इस किस्से के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं जी अगली चीज़ की, और जो चीज़ कहती है कि हम लोग बढ़ चले हैं रास्ते पर कौन सा जिसमें इंडेक्सिंग आती है। तो अब बात कर रहे होंगे इंडेक्सिंग की और बात कर रहे होंगे इस पर्टिकुलर क्लास की जो कि हमारी क्लास नंबर दो है। तो यानी कि इसमें मैं आपको इंडेक्सिंग का किस्सा है जो पढ़ाने वाली हूँ और इंडेक्सिंग की बात करेंगे तो यहाँ पर कुछ दो शब्दों का इस्तेमाल हुआ है, एक हुआ है नेगेटिव का और एक हुआ है पॉजिटिव का। जी हाँ बिल्कुल, जब भी आप बात करोगे लिस्ट की और उसके साथ साथ उसके जो साथी हैं यानी कि स्ट्रिंग यानी कि लिस्ट के साथ में आता है जी ट्यूपल, तो इनके अंदर बात हो रही होगी जी किस की, इसके अंदर बात हो रही होगी आपके पास में इंडेक्सिंग की, क्योंकि ये तीनों के तीनों जो डेटा टाइप से बिलोंग करते हैं वो है सीक्वेंस। इसमें भी पॉजिटिव नेगेटिव इंडेक्सिंग होती है, इसमें भी होती है और खैर इसके अंदर तो आप पढ़ रहे हो। तो चलिए अब बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। क्रिएशन हम कर चुके हैं, अब बात आती है कि खैर इंडेक्सिंग है क्या। अगर आप लोगों ने स्ट्रिंग के अंदर कर रखा है इंडेक्सिंग तो तो सुपर डुपर कूल है, क्योंकि बिल्कुल वैसे ही होने वाला है इंडेक्सिंग। बट अगर आपने नहीं किया है और आप यहाँ से देखने के बाद में स्ट्रिंग के अंदर जाएंगे या ट्यूपल के अंदर जाएंगे तो चीज़ें आपको ईजी नहीं सुपर डुपर ईजी है जो लगेंगी। तो चलिए क्लास का किस्सा शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को। एक के बाद एक जो आपका सिलेबस है उसके अंदर से चीज़ें हैं जो हम लोग यहाँ पर कवर अप करते जा रहे हैं। तो ये उम्मीद करेंगे कि आप बच्चे हैं जो इस चीज़ की टेंशन ले रहे होंगे कि भाई मैम का चैनल हमें ही सब्सक्राइब है जो करना और हमें ही शेयर करना है, क्योंकि मैम हमारी टेंशन ले रहे हैं और हमारी टेंशन है जी पढ़ाई, और पढ़ाई के लिए सारी चीज़ें हैं जो आपको टाइम पर मिल रही हैं। बात कर रहे हैं यहाँ पर LIST Indexing की, तो बात करेंगे सबसे पहले पॉजिटिव इंडेक्सिंग की। तो पॉजिटिव इंडेक्सिंग याद रखिएगा हमेशा लेफ्ट से राइट जब भी आपको जाना है तो बात हो रही होगी पॉजिटिव इंडेक्सिंग की। तो इसके अंदर जो किस्सा आपको याद रखना है, सो पहला किस्सा कहता है कि हमेशा जब भी इंडेक्सिंग शुरू करो ना PYTHON के अंदर, चाहे वो स्ट्रिंग हो, चाहे वो ट्यूपल हो, चाहे वो हमारी लिस्ट हो, हमेशा ये ज़ीरो है तो ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं। तो मतलब इसके समझने के लिए ना आप ऐसा समझ लो, वैसे तो मेरी ड्राइंग काफ़ी अच्छी नहीं है बट मैं बनाने की कोशिश कर सकती हूँ, अगर बन गई ना तो मतलब ओके, सो not bad. हाँ ओके, आप, आप मतलब जो चीज़ में बहुत बुरे हो उसमें आप कुछ भी थोड़ा सा भी करते हो ना तो आपको वो पता नहीं कैसी अच्छी लगती है। मैंने बना तो दिया लेकिन मैंने जो एग्जाम्पल बताना है उसके मुताबिक नहीं बनी ना ये ड्राइंग, सच में यार। ठीक है, तो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये हमारी एक बस है, उसके नीचे दो टायर हैं, ठीक है। अब आपको हंसना है तो आप हंस सकते हो। अब उसके अंदर क्या चीज़ है, कुछ सवारियां बैठी हुई हैं, हमने कहा ठीक है। अब देखो क्या चीज़ है, जब आपने किसी बस में चढ़ते हैं तो उस बस के अंदर सवारियों के नाम होते हैं ना, बिल्कुल होते हैं। अब उस बस के अंदर और क्या क्या होता है, उस बस के अंदर आ, सीट नंबर लगे होते हैं, बिल्कुल। और नहीं जानना हमें, एक हमें जाना है कि सवारियों का नाम भी होता है। जैसे कि अगर हम बात करें आ, आ, इसके अंदर सीट नंबर की, तो ये ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, ये एक से है, ये दो से है, ये तीन से है, ये चार से, ये पाँच से। हमने इसको ऐसे नंबर दे दिए। अब सवारियाँ आएंगी, सवारी क्या आएगी, आ, कोई चुन्नू आएगा, कोई मुन्नू आएगा, कोई टोनी आएगा, है ना। तो ऐसे करके उसके ऊपर सवारियाँ हैं। तो मैं आपको ये एग्जाम्पल क्यों दे रही हूँ, क्योंकि आप इंडेक्सिंग सीख रहे हो, इंडेक्सिंग में यही फंडा अपनाने वाले हैं। तो बात करोगे आप लिस्ट की, लिस्ट में सवारियाँ तो होंगी नहीं, लिस्ट में क्या होंगी, आइटम्स होंगी। तो जो वो आइटम्स आप उसके अंदर डाल रहे हो वो कोई स्ट्रिंग हो सकता है, वो कोई इंटीजर हो सकता है, न्यूमेरिकल यानी कि फ्लोट, व्हाटएवर कुछ भी होगा। तो जैसे कि मैंने अब इसमें न्यूमेरिकल डाला तीन, मैंने कि जैसे डाला 45, मैंने डाला 6, मैंने डाला पीओपी, मैंने डाला ओपी, मैंने डाला ओके। तो ये क्या है, मेरी जो है आइटम्स है लिस्ट के अंदर की, यानी कि इसके अंदर क्या है, कुछ डेटा है और उसका जो इंडेक्स नंबर है वो हो रहा है ज़ीरो वन टू थ्री से स्टार्ट। ये बिल्कुल बखूबी वैसे ही हो गया जैसे किसी बस में, किसी ट्रेन में सीट नंबर होते हैं और उन सवारियों के नाम भी होते हैं। तो सीट नंबर अलग होते हैं, सवारियाँ अलग होती हैं। तो ये आपका डेटा है, ठीक है। और ये क्या है, ये उनकी सवारियां नंबर, यानी कि इनको हम प्रोग्रामिंग की भाषा में इंडेक्स बोलते हैं। ओके, तो लेफ्ट टू राइट जब हमने चीज़ लिखी है तो यानी कि अगर आप लेफ्ट साइड से चढ़ते हो ना बस में, तो आपकी जो इंडेक्सिंग होगी वो पॉजिटिव होगी। तो जब हम राइट साइड से बात कर रहे होंगे तो यहाँ पर नेगेटिव इंडेक्सिंग का किस्सा आएगा, वो खैर मैं आपको बताती हूँ, बट आपको पॉजिटिव इंडेक्सिंग क्या समझ में आई। अब अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई तो आप इस एग्जाम्पल को, ये वाली जो चीज़ मैंने लिखी है इससे आप थोड़ा सा समझ सकते हो। तो कलर्स नाम से मैंने एक लिस्ट है जो अपनी डिक्लेयर कर दी। अब इसमें क्या है, ये रेड है, ये ग्रीन है, ये ब्लू है, ये येलो है, ये वाइट है, ये ब्लैक है। ये आइटम्स है मेरे लिस्ट के अंदर की। अब अगर मैंने एक्सेस करना है पहले नंबर वाले को तो हम ज़ीरो, यानी कि इसका रोल नंबर है ये। कोई भी एग्जाम्पल ले लो यार, मतलब इतने सारे एग्जाम्पल आपके आसपास फिर रहे हैं, एक ले लिया, दो ले लिया, तीन। अब ये फिक्स हैं, ये फिक्स नंबर है इनके, ठीक है, चार है, ये पाँच है, राइट। तो बात होकर के आ रही है कि अच्छा ज़ीरो नंबर सीट पर कौन है, रेड है, एक नंबर पर कौन है, ग्रीन है, दो नंबर पर कौन है, ब्लू है। ऐसे करते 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 आपकी लिस्ट के सारी जो आइटम्स हैं उनको जो है इंडेक्सिंग नंबर्स है जो मिल जाते हैं। अब मैंने जो किस्सा आपको समझाया उस किस्से को थोड़ा सा प्रोग्रामिंग के थ्रू जो है बता दें। ओके, तो किस्सा कहता है कि आप क्या करिए, यहाँ पर एक लिस्ट ले लीजिए, फिर से वही चीज़, लिस्ट ज़रूरी नहीं है यहाँ पर ही आपने लिस्ट नाम लेना है, ठीक है। आपने कुछ आइटम्स को डाला इसमें, ठीक है, ओके, सो ये चीज़ें आ गई। अब आपने क्या करते हैं आ, कि देखिए इसमें ज़ीरो नंबर कुर्सी पर कौन है, अब मेरे बताने से पहले आप बता देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
P R I N T print और लिस्ट, इसमें हम ये बिग ब्रैकेट्स का यूज़ है जो करते हैं। तो अगर मैंने लिखा लिस्ट का ज़ीरो, तो ये किसकी बात कर रहा है कि ज़ीरो नंबर आई जो है इंडेक्स, उस पर कौन सी आइटम है, उस पर इलेवन है हमारे पास में। अगर मैंने कहा यहाँ पर चार, तो गिनो कहाँ पर है चार, ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, तो वहाँ पर जो भी आइटम होगी वो आपके पास में डिस्प्ले हो जाएगी। अब ये कुछ भी हो सकता है, it can be, अगर हम बात करेंगे ये कोई लिस्ट ऑफ लिस्ट भी हो सकता है, ठीक है। अगर मैंने कहा चार नंबर पर, तो वो आपके पास में जो भी आइटम वहाँ पर बैठी होगी तो वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी। तो ये क्या हो गया, आपको किस्सा समझ में आया पॉजिटिव इंडेक्स का। तो मैं इस किस्से को थोड़ा सा और यहाँ पर डीप में आपको बता दूँ। देखिए बात कुछ भी नहीं हुई है, बात अगर आप पहली बार सुन रहे हो तो थोड़ा सा आपको लगेगा, अगर आप दूसरी तीसरी बार सुन रहे हो तो आप इसको जस्ट जो है टू एक्स की स्पीड पर रिवाइज ही कर रहे होंगे, क्योंकि ये बहुत आम बातों के अंदर से बात है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है। ओके, तो अगर आपकी ये एक लिस्ट है, उसके अंदर आपने कुछ भी आइटम्स हैं जो डाल रखी हैं, ठीक है। अब ये ज़ीरो नंबर कुर्सी, ये एक है, ये दो है, ये तीन है, तो ये क्या हो गया, इसके पॉजिटिव इंडेक्स हो गए, ज़ीरो से स्टार्ट होकर के सो ऑन आगे चल रहे हैं। अच्छा जी मैम, पॉजिटिव इंडेक्स, ठीक है, अब इसमें आंसर करके बताइए। आ, ये आपके पास में लिस्ट नहीं है, ये ट्यूपल है, बट ट्यूपल में भी इंडेक्सिंग होती है, तो it's okay. दोनों में से अगर मैं इसमें ऐसे ब्रैकेट्स का यूज़ करूँगी तो that's your list, अगर नहीं करेंगे तो that's your tuple. By the way बात करते हैं कि दो नंबर कुर्सी पर कौन है, ये ज़ीरो पर है, ये एक पर है, ये दो पर है, कौन है जी, फोर्टी यहाँ पर। आ, बात करते हैं कि बीस, अरे भाई आपने टिकट करवाई, जो बस में टिकट करवाई उसमें एक से लेकर के दस नंबर सीट था, आपने कहा भाई मेरी तो सौ नंबर सीट हो रखी है, तो क्या हो जाएगा भाई, लड़ाई नहीं होगी। अब यहाँ लड़ाई तो होगी नहीं, तो यहाँ पर क्या आएगी, प्यारी सी एरर। तो ये कहेगा भाई जिसका पता तुम पूछ रहे हो वो पता यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर तो सिर्फ तीन ही बंदे हैं और उनके पास ज़ीरो वन टू उनके इंडेक्स नंबर है, आप बीस पता नहीं किसकी बात कर रहे हो, और यहाँ पर बातें नहीं होती, यहाँ पर या तो जवाब मिलता है या एरर मिलती है। तो बात करेंगे आगे नेगेटिव इंडेक्सिंग के साथ में। नेगेटिव इंडेक्सिंग कहती है यहाँ पर कि आप जब भी बात कर रहे हो ना, कहाँ से, राइट से लेफ्ट की तरफ, तो किस्सा खत्म, खत्म नहीं, किस्सा शुरू होता है किसका, नेगेटिव इंडेक्सिंग का, ठीक है। जहां पर किस्सा खत्म होता है पॉजिटिव का, वहीं से किस्सा शुरू होता है नेगेटिव का। तो बात आती है नेगेटिव की, तो ये होती है राइट से स्टार्ट। तो हम बात कर रहे हैं minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, जी हाँ बिल्कुल बात कर रहे हैं यहीं की, minus one, minus two, minus three, minus four and minus five. तो जब बात हमने इसकी शुरू की तो क्या मैम मैं इसको ऐसा समझूं कि मैंने कलर्स के अंदर ऐसा कहा कि माइनस वन कहाँ पर है, तो क्या मेरे पास में ये आइटम आएगी, ब्लैक डिस्प्ले होगी? यस, हम कहेंगे बिल्कुल। तो इसमें जो नेगेटिव इंडेक्सिंग है वो राइट से स्टार्ट होती है, ठीक है, और फिर लेफ्ट की साइड है जो चलती है। तो यदि हमने यहाँ पर माइनस दो लिखा तो आपको क्या चीज़ समझ में आएगी, ये एक है ये दो है, तो यानी कि पीछे से सेकंड लास्ट की बात हो रही है और जो कि 77 है। अच्छा मैम अगर मैं इसके अंदर माइनस एक करूँगी तो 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 बिल्कुल माइनस एक का मतलब लास्ट आइटम। अच्छा कभी कभी बच्चा ये भी पूछ लेता है, अब मैं बच्चे से कहूँगी कि आपने घर पे जाके कहा कि मम्मी मेरे प्लस ज़ीरो नंबर आए हैं या नेगेटिव ज़ीरो नंबर आए, माइनस ज़ीरो, तो छंगाई किसमें कम और ज़्यादा होने वाली? अरे भाई दोनों में सेम चीज़ें होने वाली है, माइनस और प्लस दोनों सेम ही होते हैं। ज़ीरो is zero. Mummy की फ्लाइंग चप्पल की स्पीड है जो कम और ज़्यादा नहीं होने वाली है माइनस या पॉजिटिव सुन करके, because zero is zero. तो ज़ीरो से आपको जो आंसर आना है वो आपको वही आएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा because zero is zero. खैर किस्सा आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पर आपने लिखा माइनस छः, तो माइनस छः की जब बात आती है तो अच्छा मैम किसकी बात करते हैं, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार, पाँच और छः, तो क्या मैम थर्टी थ्री तैंतीस की बात कर रहे हैं? जी हाँ बिल्कुल। क्या आपको आ, इसमें कोई भी दिक्कत आई? बिल्कुल, मैंने आपको इसको बड़े ही आ, आराम से आपको बड़े ही एकदम तरीके से आपको बता दिया कि नेगेटिव इंडेक्सिंग राइट से लेफ्ट की तरफ चलती है और positive indexing left to right की तरफ चलती है। ओके, तो इसमें फटाफट से आप मुझे आंसर करके बता रहे होंगे, तो आप मुझे बताएंगे माइनस टू मैम ये होता है एक, ये होता है दो, तो तेईस। अच्छा मैम स्ट्रिंग के अंदर भी होती है नेगेटिव और पॉजिटिव इंडेक्सिंग? जी हाँ। ट्यूपल के अंदर भी होती है? जी हाँ। ये तीनों ही सीक्वेंस डेटा टाइप के अंदर है। तो जब आपने तीनों में से किसी के साथ भी एक बार भी इंडेक्सिंग का खेल खेल लिया ना, तो बाकियों के साथ आपको ऐसे लगेगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि लिस्ट में अगर एक लिस्ट हो तो उसके अंदर की आइटम्स को मुझे कैसे ढूंढना है। समझ में आई बात? नहीं आई तो करते हैं। अब देखिए किस्सा कहता है कि आपके पास में क्या है कि आपको इस, मैं इसमें कुछ ये डाल देती हूँ ताकि हमें दूर से ही कुछ यूनिक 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 आइटम्स हैं जो देखें। मुझे ना यार ये 220 को एक्सेस करना है, ठीक है। आपने क्या करते हैं, या तो पॉजिटिव चलो या नेगेटिव, तो आप कहते हैं ज़ीरो वन टू थ्री फोर। अच्छा आ, तो मैम मेरे को ये चीज़ समझ में आई कि मैं चार करूँगा तो ओके, तो आपके पास में ये आ गया। अच्छा नेगेटिव से करें, एक दो तीन और चार, तो माइनस चार कर लेते हैं, तो भी आगे पीछे से आपके पास में इस तरीके से आ गया। नहीं नहीं मुझे 220 या 110 या 330 को एक्सेस करना है, what to do for that. अच्छा जी, अरे भाई ये भी तो लिस्ट के अंदर एक लिस्ट है ना, इसमें भी तो इसकी इंडेक्सिंग हो रही होगी ना। तो अगर आपको यूज़ करना है क्या बीच वाला, तो हमारे पास टोटल आइटम कितनी है तीन, तो हम कहेंगे माइनस दो, तो हम तब 220 तक पहुंच रहे होंगे। अच्छा मैम आ, क्या मैं इसमें वन लिखूंगा? यस, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों इंडेक्सिंग यहाँ पर होती है, तो आप इस कदर उसके अंदर है जो पहुंच पाए। अच्छा जी, आ, अगर मैम एक बात पूछूं आपसे, अगर हमने इसमें एक स्ट्रिंग दे दिया होता तो? जी हाँ बिल्कुल, अगर आप एक स्ट्रिंग देंगे तो देखिए पीओपी। अब मैजिक की बात आती है कि स्ट्रिंग भी तो एक हमारे पास में सीक्वेंस डेटा टाइप है ना, तो अगर मैंने उसके अंदर कहा कि उसका ज़ीरोथ बता दो तो क्या आएगा, पी, राइट। तो कहने का मतलब है कि अच्छा जी अगर नहीं चीज़ समझ में आई तो आ, इसको हम यहाँ पर इस किस्से को थोड़ा सा ज़्यादा समझते हैं। पहले माइनस चार तक पहुंचे तो माइनस चार का किस्सा कहता है 110 और पी ओ पी और 330, हमने कहा शाबाश। अच्छा, कहता है कि माइनस एक, तो ये ज़ीरो है, ये वन है, ये टू है, तो आप कहते हो पी ओ पी, ठीक है। अब हमने कहा ज़ीरो, तो ये भी एक लिस्ट है, तो ज़ीरो सॉरी स्ट्रिंग है ज़ीरो वन टू, तो किसकी बात हो रही है, पी की बात हो रही है। हाँ, तुम इसमें नेगेटिव इंडेक्सिंग कर सकते हो, इसमें भी कुछ भी हो सकता है। It is something like कि जैसे मैंने किसी को चिट्ठी भेजी, मैंने कहा बंदा दिल्ली में रहता है, दिल्ली में कालका जी में रहता है, कालका जी में इस सेक्टर या इस कॉलोनी में रहता है, उसका ये नंबर गली है और ये नंबर फ्लैट है। तो वैसे ही आपने क्या कहा, पहले माइनस चार पर गो जाओ, फिर एक पर जाओ, फिर ज़ीरो पर जाओ। हाँ हाँ, नेगेटिव इंडेक्स भी दे सकते हो। सो, अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं कि इसमें मैं माइनस वन और इसमें मैं माइनस टू कर दूं तो क्या होगा, तो देखिए माइनस चार तक गए तो यहीं तक गए, माइनस एक की बात हो रही है तो तीन सौ तीस की बात हो रही है, और इसके इन, जो हमारा इंटीजर है उसमें कोई इंडेक्स होता है? अरे भाई कैसी बात कर रहे हो, नहीं होता। तो ऐसे में आपको एरर आ जाएगी, क्योंकि इंडेक्स में हमारे तीन ही डेटा टाइप हैं, which is tuple, which is हमारे पास में स्ट्रिंग और लिस्ट, तो खैर कर ही रहे हैं, ठीक है। तो अगर हमने यहाँ पर ऐसा कुछ किया, आ, अगर मैं आ, इसके अंदर चेंज करती हूँ तो मैं कहती हूँ माइनस एक या minus zero one two two कर देती हूँ, तो हम पी ओ पी तक पहुँचे तो एक है, दो है, तो ये तब हमारे पास में ओ आंसर आ रहा होता, ठीक है। तो ये इस कदर इस प्रकार से हमने चीज़ें हैं जो की हैं इसके अंदर। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब अगर हम माइनस वन की बात करते हैं तो हम इस पूरे किस्से की बात करते हैं, ठीक है, ओके। अगर हम माइनस एक की बात करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर पहुंचे which is A B C, फिर तीन कॉमा चार, कृपया करके सिंगल कोट्स इमेजिन करिए। अब उसके बाद उसका माइनस वन है तो कौन है जी, चार की बात हो रही है। अब हमने कहा माइनस वन पर जाओ, हमने कहा चले जाते हैं, कहता है ए बी सी, हमने कहा कूल है, कहता है तीन है, कहता है चार है, हमने कहा सुपर कूल है। अब कहता है कि उसके अंदर जीरो पर जाओ, तो जीरो पर क्या निकला, ए बी सी। कृपया करके single quote double quote imagine कर लीजिए, उसका भी जीरो कौन है जी, बिल्कुल आपके पास ए है, ठीक है। लेंथ फंक्शन की यूज की बात करते हैं तो आपके पास में एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो आपके पास में टोटल कितनी लिस्ट के अंदर सवारियां हो गई, सात हो गई, ठीक है। अब अगर हम माइनस वन की बात कर रहे हैं तो माइनस वन यानी कि इस पूरे की बात हो रही है, तो आपके पास में लिस्ट में आंसर आ गया। अब यही चीज़ मैंने आपको यहाँ पर बता दी जो अभी अभी बताई, तो इनका आंसर है जो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं, एंड इसको भी पोज करके इसका आंसर भी आपको दिख जाएगा। एंड ये हमारे पास में किस्सों में से किस्से हुए कौन से, इंडेक्सिंग के, तो जिसमें पॉजिटिव है जिसमें नेगेटिव है। अगर आपको ये इंडेक्सिंग का किस्सा समझ में आएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी ट्रैवर्सिंग करने में लिस्ट के अंदर, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी स्लाइसिंग करने में, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यूं चुटकियों में है जो आपकी चीज़ें हो जाएंगी। तो चलिए अब मिलते हैं आपसे अगली क्लास के अंदर। Thank you so much बच्चा, एंड येस चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ में शेयर नहीं, share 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 करिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको अगली क्लास में। Bye bye and God bless you guys.